दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत और रशिया को लेकर और इस समय रशिया की तरफ से भारतीय नौसेना के लिए अपने एक स्पेशल हथियार का ऑफर दिया गया है, जिससे चीन के होश उड़ चुके हैं। दरअसल आप सभी को बता दूँ कि रशिया भारतीय नौसेना को ताकतवर बनाने के लिए और भारतीय नौसेना में पनडुब्बी की संख्या बढ़ाने के लिए अपनी एक नई श्रेणी की पनडुब्बी, जिसका नाम अमूर 950 है, उसको भारतीय नौसेना के लिए ऑफर कर रहा है। और यह जो पनडुब्बी है वो इसलिए खास बताई जा रही है क्योंकि इस पनडुब्बी में कुछ खड़ी ऊर्ध्वाधर ट्यूब हैं, जिसके माध्यम से ब्रह्मोस मिसाइल को पनडुब्बी से ही लॉन्च किया जा सकता है, जो कि इस पनडुब्बी की अत्याधुनिक क्षमताओं को प्रदर्शित करता है। परंतु यहाँ पर एक और फैक्टर यह है कि जो रशिया है वो चाइना के साथ मिलकर दुनिया की सबसे स्टेल्थ न्यूक्लियर अटैक सबमरीन के ऊपर काम कर रहा है, जिसको डिटेक्ट करना किसी भी एंटी सबमरीन एयरक्राफ्ट के बस की बात नहीं होगी। और भारत के लिए रशिया अपनी डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन को ऑफर कर रहा है, यानी मान को चलिए कि भारत यदि इस सबमरीन को ले भी लेता है तो भारत के पास न्यूक्लियर अटैक सबमरीन तो अभी खुद की है ही नहीं, और चाइना के पास एक ऐसी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन होगी जिसको डिटेक्ट कर पाना लगभग असंभव होगा। तो भारतीय नौसेना ऐसी पनडुब्बी का मुकाबला कैसे कर पाएगी? और इसलिए भारत सरकार भी इस बात को जानती है कि यदि हमें चीन को काउंटर करना है तो अब डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन की दौड़ छोड़ के हमें न्यूक्लियर अटैक सबमरीन के ऊपर ज्यादा ध्यान देना होगा। इसलिए रशिया के साथ किसी भी प्रकार की डील के अंदर भारत सरकार भी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन का मुद्दा ज्यादा आगे रखेगी, क्योंकि चाइना बहुत ही ज्यादा संख्या में अपने पास न्यूक्लियर अटैक सबमरीन का आर्सेनल बढ़ा रहा है, जो कि भारत के लिए बड़ी चिंता का विषय है। इसके अलावा भारतीय नौसेना इस सबमरीन में ज्यादा दिलचस्पी इसलिए भी नहीं दिखाएगी क्योंकि हमारे प्रोजेक्ट पी सेवेंटी फाइव आई में रशिया ने पहले अपने अमूर 1650 श्रेणी की सबमरीन का भारत को ऑफर दिया था, परंतु रशिया उसमें अपने एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्शन सिस्टम की तकनीक भारत को नहीं दे रहा था, जिसलिए हमने इस सबमरीन को नहीं लिया था। तो यह सबमरीन भी नौसेना शायद नहीं लेगी।